नमस्कार विद्यार्थियों, welcome again to my channel SANDEEP JAIN CLASSES। आज हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश लिटरेचर की टेक्स्ट बुक प्रूडेंस के नॉन फिक्शन सेक्शन के third chapter The Argumentative Indian by Amartya Sen की स्टडी करेंगे। इसकी स्टडी के अंतर्गत हम डिटेल में इसकी समरी समझेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स भी डील करेंगे। शांति निकेतन में जन्मे अमर्त्य सेन, जो उन्नीस सौ अट्ठानवे के इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, वे हार्वर्ड में इकोनॉमिक्स, फिलोसफी, हिस्ट्री और लॉ पढ़ाते थे। इनकी किताबें तीस से अधिक भाषाओं में अनुदित हो चुकी हैं। आपके सिलेबस में सम्मिलित ऐसे The Argumentative Indian में अमर्त्य सेन भारत और भारत की पहचान के बारे में लिखते हैं। इस लेख के केंद्र बिंदु के रूप में वे भारत में तर्क वितर्क और सार्वजनिक बहस की लंबी परंपरा, बौद्धिक द्वैतवाद यानी इंटेलेक्चुअल प्लूरलिज्म और जेनेरोसिटी यानी उदारता की बात करते हैं, जो भारत के इतिहास पर विशेष रूप से प्रकाश डालते हैं। हालांकि वे भारत के अतीत के बारे में बात करते समय ट्रायम्फलिज्म से बचते हैं। ट्रायम्फलिज्म अर्थात विजयवाद, अर्थात ही अर्थात हम सबसे श्रेष्ठ थे, हमारी संस्कृति ही सबसे सफल संस्कृति थी, इस बात को कहने से अमर्त्य सेन बचते हैं। वे हिंदुत्व को एक समावेशी दर्शन के रूप में प्रतिपादित करते हैं, ना कि विभाजनकारी दर्शन के रूप में। अर्थात हिंदू धर्म को, हिंदू संस्कृति को वो एक सभी संस्कृतियों को मिलाकर चलने वाली संस्कृति के रूप में प्रतिपादित करते हैं। आइए हम इसका विस्तृत सारांश समझते हैं। लंबे भाषण देना, बात को लंबी खींचना भारत के लिए नया नहीं है। आधी शताब्दी पूर्व तत्कालीन रक्षा मंत्री कृष्ण मेनन द्वारा भारत के प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करते हुए संयुक्त राष्ट्र में नौ घंटे का अभूतपूर्व भाषण दिया गया था। भारतीयों को बातूनीपन अत्यंत पसंद है। भारत में यह आदत नई नहीं है। लेखक उदाहरण देते हुए कहते हैं कि भारत के प्राचीन महाकाव्य रामायण व महाभारत, जिनकी तुलना होमर के इलियड व ओडिसी से की जाती रही है, उनकी तुलना में ये ग्रंथ अत्यंत विशाल है। अर्थात रामायण और महाभारत के आकार जो है वो इलियड और ओडिसी की तुलना में अत्यंत वृहद आकार है। अकेला महाभारत इलियड और ओडिसी दोनों को मिलाकर उनसे सात गुना से अधिक बड़ा है। वे बौद्धिक प्रेरणा, शुद्ध मनोरंजन, कथाओं, उपकथाओं, संवादों, दृष्टिकोणों, वाद विवादों के अंतहीन सागर हैं।
इनके अंदर जो तर्क दिए गए हैं वो भी बिल्कुल ठोस हैं। जैसे महाभारत के ही एक छोटे से अंश भगवत गीता में कृष्ण व अर्जुन संवाद दो परस्पर विरोधी नैतिक दृष्टिकोणों के बीच एक छोटे से संघर्ष को प्रस्तुत करता है। महाभारत के महान युद्ध की पूर्व संध्या पर यह संवाद एक और तो भगवान कृष्ण का अपने कर्तव्य को करने पर जोर देता है और दूसरी ओर अर्जुन का बुरे परिणाम से बचने पर जोर देता है। अर्जुन ये प्रश्न उठाते हैं कि क्या यह सही है कि व्यक्ति मात्र धर्म को बढ़ावा देने के अपने कर्तव्य से संबंध रखे और अपने परिजनों को, उनके दुखों को, उनके वध को भूल जाए, उनके प्रति उदासीन हो जाए, जो कि युद्ध में निसंदेह होगा। कृष्ण इस बात पर जोर देते हैं कि अर्जुन को परिणाम की परवाह किए बिना अपने युद्ध करने के कर्तव्य का निर्वाह करना चाहिए। अंत में कृष्ण के तर्कों द्वारा अर्जुन के संशयों का निवारण होता है और अर्जुन अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ते हैं। भगवत गीता हिंदू दर्शन में महान धार्मिक ग्रंथ का प्रबंध ग्रंथ बन गई। पूरे विश्व में बहुत से विख्यात दार्शनिकों व साहित्य साधकों ने, जैसे क्रिस्टोफर इशरवुड और टी एस एलियट के द्वारा कृष्ण के दर्शन का समर्थन किया गया। ईशरवुड द्वारा भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। यूरोप पर इसका बड़ा भारी प्रभाव पड़ा। विल्हेम वॉन हम्बोल्ट ने इसे सर्वाधिक सुंदर, शायद किसी भी भाषा में विद्यमान एकमात्र वास्तविक रूप से दार्शनिक गीत कहा और इसकी भरपूर प्रशंसा की। फोर क्वार्टर्स नामक बुक में टी एस एलियट ने एक कविता में कृष्ण के विचारों को सारांश रूप से प्रस्तुत किया है। वे कहते हैं, कर्मफल की चिंता मत करो, आगे बढ़ो, अर्थात कार्य किए जाओ। एलियट आगे कहते हैं, not farewell but fare forward voyagers. वो कहते हैं, यात्रियों, शुभ विदा नहीं बल्कि शुभ आगे बढ़ो। इस बात पर वो जोर देते हुए कृष्ण कृष्ण के विचारों का समर्थन करते हैं। लेकिन बाद में युद्ध की विभीषिका अर्जुन के संशयों व तर्कों के औचित्य को भी प्रमाणित करती है। लेखक के अनुसार अर्जुन के वितर्क भी वास्तव में पराजित नहीं हुए थे। मात्र फेयर फॉरवर्ड ही नहीं बल्कि फेयरवेल की स्थिति भी शक्तिशाली रहती है, उसका भी अत्यंत महत्व है। नाभिकीय शस्त्रों का विकास करने वाले अमेरिकी दल के लीडर जे रॉबर्ट ओपेनहेमर पर भी भगवत गीता का अत्यधिक प्रभाव पड़ा। नाभिकीय शस्त्रों के दुष्परिणाम देखकर वे भाव विहल हो उठे थे और उन्होंने भगवान कृष्ण ने जिन शब्दों को कहा था, उन्होंने कहा, मैं मृत्यु संसारों का विनाशक हो गया हूँ। लेखक के अनुसार वर्तमान वैश्विक संसार की समस्याओं जैसे आतंकवाद, युद्ध, हिंसा, महामारी, असुरक्षा, गरीबी या भारत की विशेष चिंताओं जैसे आर्थिक विकास, नाभिकीय युद्ध पर विचार करते हैं तो यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि हम अपना कर्म करने के पक्ष में कृष्ण के तर्कों पर विचार करने के साथ ही अर्जुन के परिणाम के विश्लेषण पर भी ध्यान दें। यानी अर्जुन ने जो चिंताएँ व्यक्त की थी उसकी तरफ भी हमें ध्यान देना चाहिए। इस लेख के सेकंड भाग जेंडर, कास्ट एंड वॉइस के अंतर्गत हम देखते हैं कि भारत में लिंग, वर्ग, जाति और संप्रदाय पर आधारित गहरी असमानताएँ रही हैं। प्रश्न उपस्थित होता है कि क्या भारत में तर्क वितर्क, वाद विवाद एक वर्ग विशेष तक ही सीमित रहा है या जनसंख्या के सभी भागों में समान रूप से विभाजित हुआ है। सबसे पहले हम लिंग से प्रारंभ करते हैं। भारत में प्रत्येक क्षेत्र में पुरुषों के प्रभावशाली होने की परंपरा रही है, लेकिन इसके बावजूद राजनीतिक व बौद्धिक दौड़ में महिलाओं के भाग लेने की भी उपेक्षा नहीं हुई है। महिलाओं ने भी यहाँ पार्टिसिपेट किया है और यह आज काफ़ी स्पष्ट है। वास्तव में भारत में आज अनेक राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों की नेता वर्तमान में महिलाएँ हैं और अतीत में भी रही हैं। रूस व चीन के क्रांतिकारी आंदोलनों में कुल मिलाकर जितनी महिलाएँ थीं, उससे बहुत अधिक महिलाओं ने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भागीदारी निभाई थी और वो महत्वपूर्ण पदों पर रही हैं। सरोजिनी नायडू व नीली सेन गुप्ता जैसी प्रबुद्ध महिलाएँ आज़ादी से पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई थी। हम बिल्कुल प्राचीन भारत की बात करें तो कुछ सर्वाधिक प्रसिद्ध संवादों में महिलाएँ शामिल रही हैं, जिसमें सबसे अधिक बुद्धिमत्तापूर्ण प्रश्न प्राय महिला वार्ताकारों द्वारा पूछे गए हैं। यह उपनिषदों तक में भी देखा जा सकता है जो ईसा पूर्व आठवीं शताब्दी में रचे गए थे, जो हिंदू दर्शन के आधार स्तंभ हैं।
एक उदाहरण यहाँ लेखक देते हुए बताते हैं कि बृहदारण्यक उपनिषद में महान विद्वान व गुरु याज्ञवल्क्य व गार्गी नामक एक महिला विदुषी के मध्य का अत्यंत प्रसिद्ध संवाद है, जिसमें गार्गी दो प्रश्नों के द्वारा अपनी बुद्धिमत्ता का प्रकटन करती है। इसी प्रकार याज्ञवल्क्य व उनकी पत्नी मैत्रेयी के मध्य का धन संपदा से अमरता प्राप्त हो सकती है या नहीं वाला संवाद भी अत्यंत प्रसिद्ध है। भारत में धार्मिक दर्शन में मनुष्य की कठिन व दुखद परिस्थितियों तथा भौतिक संसार की सीमाओं दोनों की प्रकृति का वर्णन करने के लिए मैत्रेयी के इस जोरदार प्रश्न को अनेक बार उद्धृत किया गया है। इसी प्रकार महाभारत में युधिष्ठिर व द्रौपदी के मध्य का प्रसिद्ध संवाद, जिसमें द्रौपदी द्वारा युद्ध हेतु अनिच्छुक राजा युधिष्ठिर को कौरवों के खिलाफ युद्ध हेतु प्रोत्साहित किया गया है। भारवी द्वारा रचित किरातार्जुनीय में इसका सुंदर वर्णन मिलता है, जिसमें युधिष्ठिर द्वारा युद्ध न करने की स्थिति में द्रौपदी द्वारा उन्हें व्यंग्यात्मक व उपहास उड़ाते हुए साधु बन जाने की सलाह दी गई है। वो कहती है कि यदि आप युद्ध नहीं करना चाहते हैं तो आप साधु बन जाइए। ठीक इसी प्रकार शास्त्रार्थ व तर्क वितर्क में सभी वर्ग और जातियों का प्रतिनिधित्व भी रहा है। किसी एक जाति, किसी एक वर्ग का बाहुल्य नहीं है। सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व प्राचीन भारतीय आख्यानों में मिलता है। वास्तव में धार्मिक रूढ़िवाद को चुनौती प्राय सामाजिक रूप से वंचित वर्ग के प्रवक्ताओं से मिली है। ब्राह्मणों की रूढ़िवादिता का विरोध करने वालों में समृद्ध वर्ग के व्यापारी व शिल्पकार भी शामिल रहे थे। जैन और बौद्ध धर्म जो समानता के सिद्धांत पर आधारित थे, उनके उदय काल के साहित्य में समानता के समर्थन में और ऊंच नीच व श्रेष्ठता के विरोध में तर्क वितर्क व प्रसंग मिलते हैं। जाति भेद, वर्ग भेद के विरुद्ध आंदोलनों में रूढ़िवादी विश्वासों पर प्रश्न उठाने हेतु तर्कों व वितर्कों का प्रभावी व रोचक प्रयोग किया गया है। इसका उल्लेख महाकाव्यों में भी मिलता है। ये संशयात्मक तर्क प्रकट करते हैं कि हिंदू दृष्टिकोण व दर्शन सभी तर्कों को स्थान देता है, समावेशी दर्शन है। यहाँ पे लेखक अमर्त्य सेन कहना चाहते हैं कि हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति में सभी के विचारों का, चाहे वो किसी के पक्ष में हो चाहे वो विपक्ष में हो, सभी को स्थान दिया गया है। महाकाव्यों में स्थान दिया गया है, उपनिषदों में इसका स्थान दिया गया है। विरोधी तर्कों को भी स्वीकार किया गया है। हिंदू संस्कृति तर्क की परंपरा को एक पूर्ण अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। इस संबंध में महाभारत का भृगु भारद्वाज संवाद अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिसमें भारद्वाज सभी लोगों की समानता की पैरवी बड़े प्रभावी ढंग से करते हैं। मध्यकालीन रहस्यवादी कवियों की परंपरा में ऐसे व्याख्याकार शामिल थे जो हिंदू भक्ति आंदोलन व मुस्लिम सूफी आंदोलन द्वारा समाज में समानता के दृढ़ पक्षधर थे। वह जाति व वर्ग भेद के विरुद्ध मजबूत तर्क स्पष्ट रूप से रखते थे। इनमें बहुत से कवि गरीबी व सामाजिक रूप से निचली पृष्ठभूमि से संबंध रखते थे, लेकिन उन्होंने जातिगत भेदभाव व ऊंच नीच के विरुद्ध प्रभावी तर्क वितर्क रखे, अपनी बात रखी। कबीर जो इनमें सबसे महत्वपूर्ण थे, दादू, रविदास, सेन, मीराबाई, अंदल, दयाबाई, क्षेमा आदि इनमें प्रमुख थे। तो हम देखते हैं कि पुरुषों के साथ इसमें महिलाएं यानी संतों के साथ जो है संत कवयित्रियां भी इसमें प्रमुख थीं। समकालीन असमानता के बारे में बात करते समय तर्क की परंपरा की प्रासंगिकता व प्रभाव में यह महत्वपूर्ण है कि इनमें से कुछ तर्क सबसे कम धनाढ्य वर्गों के जीवन के बारे में रहे हैं, जो शास्त्रार्थ की बुद्धिमत्ता के प्रदर्शन के बजाय इन दावों की महत्वपूर्ण शक्ति पर आधारित रहे हैं। इस लेख का अगला पार्ट डील करता है डेमोक्रेसी एज पब्लिक रीजनिंग, यानी सार्वजनिक बहस के रूप में प्रजातंत्र। प्रजातंत्र में सार्वजनिक बहस किस प्रकार से महत्वपूर्ण है। भारत में तर्क की समृद्ध परंपरा हमारे जीवन में अलग-अलग व खास रूप से अंतर लाती है। यह हमारे सामाजिक संसार व हमारी संस्कृति को आकार देती है, रूढ़िवादिता का विरोध करती है। मजबूत तर्क हमारे सार्वजनिक जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। इससे भारतीय राजनीति पर गहरा प्रभाव पड़ता है। यह भारत में प्रजातंत्र के विकास और इसकी धर्मनिरपेक्ष प्राथमिकताओं के उदय के लिए विशेष रूप से प्रासंगिक है। भारत में प्रजातंत्र की ऐतिहासिक जड़ें इसके सार्वजनिक बहस के साथ जुड़ी हुई हैं, ना कि ब्रिटिश प्रभाव के। यहाँ लेखक कहना चाहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि भारत में प्रजातंत्र इसलिए है क्योंकि यहाँ ब्रिटिश राज करके गए थे और उनके प्रभाव के कारण भारत में आज प्रजातंत्र है, जबकि लेखक के अनुसार भारत के अंदर जो सार्वजनिक बहस की परंपरा रही है प्राचीन काल से, उसके कारण से भारत में प्रजातंत्र है। सामान्य रूप से देखा जाए तो सार्वजनिक बहस की परंपरा संपूर्ण विश्व में प्रजातंत्र की जड़ों से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। केवल भारत ही नहीं, पूरे विश्व से संबंधित है। भारत में सार्वजनिक बहस की लंबी परंपरा रही है और आज़ादी के बाद जब भारत ने दृढ़ रूप से प्रजातांत्रिक संविधान को चुना तो न केवल इसने यूरोप व अमेरिका में अपने संस्थागत अनुभवों से प्राप्त सीख को उपयोग में लिया, बल्कि इसने अपनी स्वयं की सार्वजनिक बहस व तर्कशील अरूढ़िवादिता को भी उपयोग में लिया। यानी जो सिस्टम जो डेवलप हुआ हुआ था यूरोप और अमेरिका, वो काम में लेते हुए हमने हमारी सार्वजनिक बहस और तर्कशील अरूढ़िवादिता को वहाँ पे काम में लिया। हमें दो छिपे हुए खतरों या कठिनाइयों से बचना होगा। पहला यह कि स्वतंत्र भारत ने प्रजातंत्र को पश्चिमी संसार से एक उपहार के रूप में ग्रहण किया है। एक तो इससे हमें बचना होगा, ऐसा कोई उपहार हमने पश्चिमी संसार से ग्रहण नहीं किया है। और दूसरा यह कि भारतीय इतिहास ऐसा अनुपम रहा है जहां प्रजातंत्र की, प्रजातंत्र ही एकमात्र विकल्प था। भारतीय इतिहास इस प्रकार का नहीं रहा है जहां प्रजातंत्र को इतना महत्व दिया गया हो। तो इन दोनों बातों से ही हमें बचना है, ये दोनों ही अतिरंजना है, इनसे बचना है। मुख्य बात यह है कि प्रजातंत्र का सार्वजनिक बहस, परिचर्चा व अंतःक्रिया आधारित तर्क वितर्क से घनिष्ठ संबंध है। यानी प्रजातंत्र में यह महत्वपूर्ण रखता है कि सार्वजनिक बहस हो, परिचर्चा हो, चर्चा हो, आपस में अंतःक्रिया आधारित तर्क वितर्क हो, ये सब प्रजातंत्र के एक हिस्से हैं, पार्ट हैं। सार्वजनिक बहस की परंपरा केवल पश्चिमी विश्व में ही नहीं है, बल्कि इसका अस्तित्व संपूर्ण विश्व में रहा है और ऐसे माहौल में ही प्रजातंत्र को स्थापित करना व सुरक्षित रखना अधिक सरल हो जाता है। तो इस अंतिम पंक्तियों के द्वारा यहाँ लेखक कहना चाहते हैं कि यदि हम प्रजातंत्र को सुरक्षित रहना रखना चाहते हैं, उसको स्थापित करना चाहते हैं, तो हमें तर्क वितर्क और सार्वजनिक बहस की परंपरा को बनाए रखना होगा। हमें इसको हमारे मूल तंत्र में सम्मिलित रखे रखना होगा, तभी प्रजातंत्र जीवित रहेगा, तभी प्रजातंत्र सुरक्षित रहेगा। तो आशा है आपको ये पाठ जो है, इसके जो सारांश है वो भली भांति समझ में आ गया होगा। आइए हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखते हैं। एक प्रश्न है, Who was Krishna Menon and how long did he deliver his speech at the UN? Krishna Menon कौन थे और उन्होंने यूएन में कितने समय तक अपना भाषण दिया था? हम जानते हैं कि कृष्ण मेनन संयुक्त राष्ट्र में गए हमारे प्रतिनिधिमंडल के नेता थे, उसका नेतृत्व कर रहे थे। उस समय भारत के रक्षा मंत्री थे और उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में नौ घंटे तक लगातार भाषण दिया था।
अगला प्रश्न देखें, name the foreign commentators who endorsed Krishna's moral position. उन विदेशी कमेंटेटर्स के नाम बताएं जिन्होंने कृष्ण की मोरल पोजीशन को एंडोर्स किया, उसका समर्थन किया। तो हम जानते हैं यहाँ तीन नाम उपस्थित होते हैं। सबसे पहले शी इसरवुड, फिर टी एस एलियट और विल्हेम वॉन हम्बोल्ट। ये विदेशी कमेंटेटर थे जिन्होंने भगवान कृष्ण की मोरल पोजीशन को समर्थन किया, उसको एंडोर्स किया था। नेक्स्ट देखें, discuss the topic of debate between Arjun and Krishna in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gita में कृष्ण और अर्जुन के मध्य वाद विवाद की विवेचना करें, बताएं क्या इनके बीच में जो डिबेट हुआ था वो क्या था। हमने देखा कि महाभारत के पार्ट भगवत गीता में कृष्ण और अर्जुन अपने वाद विवाद में दो विपरीत बातें कहते हैं। कृष्ण जो हैं वो कर्तव्य पथ पर चलने पर जोर देते हैं और अर्जुन को युद्ध हेतु प्रेरित करते हैं, चाहे परिणाम कुछ भी हो। जबकि अर्जुन जो है वो परिणामों पर ध्यान देते हुए, क्योंकि युद्ध हो रहा है इसके परिणाम बुरे होंगे, तो वो चाहते हैं कि इसका कोई उचित कारण हो जिससे हम अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ें, तो वो युद्ध लड़ना नहीं चाहते थे, इसके ऊपर वो अपना तर्क दे रहे थे। तो यह दोनों के मध्य संवाद का विषय था। एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, discuss the role of women in political leadership and intellectual pursuits in India. Bharat में पॉलिटिकल लीडरशिप यानी राजनीतिक नेतृत्व और इंटेलेक्चुअल परस्यूट्स यानी बौद्धिक दौड़ में स्त्रियों की भूमिका पर चर्चा करें। हमने इस लेख में देखा कि भारत में सदैव ही राजनीतिक नेतृत्व और बौद्धिक दौड़ में स्त्रियों की भागीदारी रही है। आज और पूर्व में भी महत्वपूर्ण राजनीतिक दलों, चाहे वो राष्ट्रीय हो चाहे प्रांतीय स्तर पर हो, उसमें जो नेता रहे हैं वो स्त्रियां रही हैं। और कुछ जो पॉलिटिकल के साथ साथ इंटेलेक्चुअल परस्यूट्स हुए हैं, कुछ विशेष प्रसिद्ध संवाद हुए हैं, उसमें भी स्त्रियां शामिल रही हैं। एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, सोशली डिसएडवांटेजेस ग्रुप्स और classes voiced against the Brahmanical orthodoxy in ancient India. Give arguments citing examples from Buddhism and Jainism. यानी सामाजिक रूप से वंचित समूहों ने प्राचीन भारत में ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी यानी रूढ़िवादी ब्राह्मणवाद के विरुद्ध आवाज उठाई, बौद्ध और जैन धर्म से उदाहरण लेकर ये आप तर्क दें। हमने इस लेख में देखा कि धार्मिक रूढ़िवाद को जो चुनौती मिली वो प्राय सोशली डिसएडवांटेज्ड जो ग्रुप थे उनके समूहों से मिली थी, सामाजिक रूप से वंचित जो समूह थे उनके द्वारा दी गई थी और कहीं-कहीं पे यह संपन्न व्यापारियों व शिल्पकारों के समूह के द्वारा भी दी गई थी, जो कि कंपैरेटिवली जो थे अमीर घराने से ताल्लुक़ रखते थे। और इसी जो असंतोष के कारण धीरे-धीरे बौद्ध धर्म और जैन धर्म का प्राचीन समय में विस्तार हुआ। तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों जो हैं वो समानता के सिद्धांत पर इनका उदय हुआ और श्रेष्ठता के सिद्धांत को, उच्च नीच के सिद्धांत को उन्होंने नकारा और इससे इस आंदोलन का सृजन हुआ। और जो प्रारंभिक बौद्ध और जैन धर्म के जो साहित्य हैं उसमें इस प्रकार के प्रसंग मिलते हैं। ऐसे अनेक वहाँ अनुभाग है जिसमें समानता का, उन्होंने समानता को स्वीकारा है और जो उच्च नीच की भावना, जो श्रेष्ठता की भावना है, उसका विरोध व उसका प्रतिरोध वहाँ पर मिलता है। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, what is the importance of public debate and intellectual pluralism in the Indian tradition? भारतीय ट्रेडिशन में सार्वजनिक वाद विवाद और इंटेलेक्चुअल प्लूरलिज्म यानी बौद्धिक द्वैतवाद, बौद्धिक विविधता का क्या महत्व है? हमने देखा भारतीय परंपरा जो है प्राचीन समय से ही सार्वजनिक तर्क वितर्क, सार्वजनिक संवाद और बौद्धिक विविधता को महत्व देती है और ये भारत की जड़ों में रचा बसा हुआ है। और चाहे हम इसको उपनिषदों में देख लें, चाहे महाकाव्य में देख लें, जैसे महाभारत का उदाहरण यहाँ देते हुए, और इसका कृष्ण और अर्जुन के जो तर्क हैं वो आपस में विरोधाभासी हैं और इसका विस्तृत व्याख्यान हमें भगवत गीता में मिलता है। तो ये जो बहस थी, ये जो तर्क वितर्क थे, ये प्राचीन समय से भारत की संस्कृति में, भारत के आख्यानों में मिलते रहते हैं। तो इसमें आध्यात्मिक, राजनीतिक, धार्मिक क्षेत्रों में श्रेष्ठ बौद्धिक शास्त्रार्थ हुए और इसमें महिलाओं की भागीदारी रही, वंचित वर्गों की भागीदारी रही और इससे भारत के अंदर जो भारत की जो परंपरा है उसको विकसित करने में और इसको प्रजातंत्र की ओर ले जाने में इसने सहायता प्रदान की। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर थे। आशा है आपको ये वीडियो लेसन समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये वीडियो लेसन अच्छा लगा तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।